स्वागत है आपका Wrestling Champion यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सट्रीम रूल्स के बारे में कि कौन से शॉकिंग विनर्स हमें इस पेपर व्यू में देखने को मिल सकते हैं, और बात करेंगे कि क्यों Drew McIntyre और Dolph Ziggler को एक टीम में रखा जा रहा है, और बात करेंगे एक ड्रीम मैच के बारे में जो कि टीज हो चुका है। तो इसके रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आई है, तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग करते हैं Drew McIntyre और Dolph Ziggler के बारे में कि क्यों इन दोनों सुपरस्टार को एक टीम में रखा जा रहा है। तो PW insider Dave Meltzer ने बताया है कि WWE Drew McIntyre को एक मेन इवेंट सुपरस्टार देख रही है। तो विंस मैकमैहन का ये मानना है कि Drew McIntyre अपने सिंगल करियर में ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं, पॉसिबली हमें इस टीम का एंड जल्दी देखने को मिलेगा। तो ये टीम हमें जल्दी टूटती हुई दिखाई देगी और चांसेस हैं कि इन दोनों सुपरस्टार का मैच हमें समर स्लैम में देखने को मिलेगा और ये मैच होगा इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। जी हाँ, तो रूमर्स का ये मानना है कि अगर Dolph Ziggler ने अपनी चैंपियनशिप रिटेन की एक्सट्रीम रूल्स में, तो इसके बाद Drew McIntyre Dolph Ziggler को धोखा दे सकते हैं, या मतलब उन्हें अटैक कर सकते हैं, और इसके बाद ये दोनों सुपरस्टार अपने सिंगल करियर में जाएंगे और पॉसिबल ये मैच हमें कंफर्म होता हुआ दिखाई दे Drew McIntyre versus Dolph Ziggler for intercontinental championship at SummerSlam. तो बात करते हैं एक बड़े मैच के बारे में जो कि टीज हो चुका है। वो बड़ा मैच है Jeff Hardy versus Finn Balor. तो Jeff Hardy ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो अपलोड की है। इस वीडियो में वो कहते हैं कि सबसे पहले तो वो 4 जुलाई 2018 अमेरिका को विश करते हैं। इसके बाद वो अपने कैमरे के एंगल को पीछे करते हैं और Jeff Hardy के पीछे एक पोस्टर होता है और वो पोस्टर कोई और नहीं Finn balor का है। तो इसके बाद रूमर्स आने लगे हैं कि Jeff Hardy ने टीज किया है Finn balor के साथ एक मैच, पर अब जानते हैं कि Finn balor अभी रॉ ब्रांड में है और Jeff Hardy SmackDown लाइव में। तो अब ये देखना काफी इंटरेस्टिंग हो जाता है कि अगर WWE ये मैच को कंफर्म करती है तो कैसे स्टोरी लाइन बनाती है, मतलब कैसे बिल्डअप देखने को मिलता है हमें इस मैच का। तो अब बात करते हैं एक्सट्रीम रूल्स के बारे में कि कौन से शॉकिंग विनर्स हमें इस मैच में देखने को मिल सकते हैं। तो एक स्पॉइलर के तौर पर एक न्यूज़ आई थी कि extreme rules pay per view में हमें कोई भी टाइटल चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप मुझसे पूछे तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि WWE इस पेपर व्यू को धमाकेदार बनाने की कोशिश करेगी और धमाकेदार तभी बनेगा जब बड़े शौक हमें इस पेपर व्यू में देखने को मिलेंगे और बड़े शौक तभी लगेंगे जब शॉकिंग टाइटल चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप की। तो एक्सट्रीम रूल्स में हमें इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलेगा और वो होगा सेथ रॉलिंस और Dolph Ziggler के बीच। और रिपोर्ट्स का ये मानना है कि इस मैच में हमें Dolph Ziggler की जीत देखने को मिलेगी, मतलब Dolph Ziggler अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लेंगे और इसके बाद हमें Seth Rollins intercontinental championship की रेस में बाहर होते हुए दिखाई देंगे और पॉसिबली वो आएंगे यूनिवर्सल चैंपियनशिप की पिक्चर पर। तो बात करते हैं यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप की। तो इस चैंपियनशिप के लिए हमें एक मैच देखने को मिलेगा, वो होगा Shinsuke Nakamura versus Jeff Hardy के बीच। और रिपोर्ट्स के हिसाब से इस मैच में हमें एक न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन देखने को मिलेगा और वो होगा शिंस्के नाकामुरा की जीत देखने को मिलेगी। मतलब शिंस्के नाकामुरा ये मैच जीतकर बनेंगे न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन। ये इसलिए क्योंकि WWE ने शिंस्के नाकामुरा को AJ Styles के साथ हर मैच में हरवाया है। यह मतलब शिंस्के नाकामुरा की बुकिंग बहुत ही खराब की है। तो पॉसिबली शिंस्के नाकामुरा को ये चैंपियनशिप जितवाकर WWE ये जरूर चाहेगी कि उनकी बुकिंग अच्छी हो और ये सिनेरियो के बाद ऑब्वियसली उनकी बुकिंग अच्छी होगी। तो आगे बात करते हैं स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप की। तो इसके लिए हमें मैच देखने को मिलेगा और वो होगा ऑस्का वर्सेस कार्मेला के बीच। तो इस मैच में हमें एक शॉक देखने को मिलेगा, मतलब इस मैच में जीत होगी कार्मेला की, मतलब कार्मेला फिर से हरा देंगी ऑस्का को। तो ये था कहना रिपोर्ट्स का इस मैच को लेकर।
तो अब बात करते हैं Roman Reigns और Bobby lashley के मैच के बारे में। तो रिपोर्ट्स का ये मानना है कि हमें नेक्स्ट रॉ में एक बात कंफर्म होती हुई दिखाई दे और वो होगी कि इस मैच का विनर फेस करेगा इस ब्रॉक लेसनर को एट समर स्लैम। जी हाँ, मतलब कुछ भी करके इस मैच में हमें एक नंबर 1 कंटेंडर देखने को मिल जाएगा, तभी इस मैच के लिए इंटरेस्ट आएगा। अगर WWE ने कोई भी स्टिपुलेशन नहीं रखी इस मैच में तो इस मैच के लिए कोई भी इंटरेस्ट नहीं आएगा, तो फैंस इस मैच को पसंद नहीं करेंगे। तो ये था कहना लेटेस्ट रिपोर्ट्स का इस मैच को लेकर। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और बताइए कि आप Jeff Hardy Vs Finn Balor का मैच देखना चाहते हैं या नहीं। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और WWE की लेटेस्ट जानकारी के लिए चैनल Subscribe करें और इस बेल आइकन को भी दबा दें।